नमस्कार, मैं हूं Praveen गौतम। दोस्तों, भाषणबाजी और विज्ञापनों में पीएम Modi और बीजेपी सबका साथ सबका विकास जैसी बातें करते हैं, लेकिन धरातल पर ये नारे और ये बातें कितनी फर्जी हैं, Indian Express की एक रिपोर्ट पोल खोलती है। ये रिपोर्ट दिखाती है कि जनता को किस तरह ब्लैकमेल किया जा रहा है और संघीय ढांचे पर चोट की जा रही है कि अगर हमें वोट दोगे तो आपके इलाके में विकास होगा, वरना नहीं होगा। Indian Express की रिपोर्ट देखिए जो Mumbai पर आधारित है। Indian Express की रिपोर्ट बताती है कि बीजेपी के 16 विधायकों को 374 करोड़ से ज्यादा पैसा मिल चुका है। शिवसेना, जो शिंदे गुट वाली शिवसेना है, उसके विधायकों को 126 करोड़ से ज्यादा पैसा मिल चुका है। लेकिन कांग्रेस को कितना पैसा मिला है? जीरो। और उद्धव गुट वाली शिवसेना के विधायकों को, जिसके 9 एमएलए हैं, उनको कितना पैसा मिला है? जीरो। एनसीपी का एक विधायक है, उनको भी जीरो पैसा मिला है और एसपी के एक विधायक को भी जीरो पैसा मिला है। यानी विपक्ष के 15 विधायकों को जीरो पैसा मिला है। और यह नाइंसाफी इन विधायकों के साथ नहीं है, यह वहां की जनता के साथ नाइंसाफी है, सरासर ब्लैकमेलिंग है कि आगे भी हमें वोट करोगे तभी आपके इलाके में विकास होगा, इस तरह का पैगाम दिया जा रहा है। और यह भेदभाव सिर्फ बीएमसी के लेवल पर नहीं है, तमाम राज्यों के मुख्यमंत्री, चाहे पंजाब की बात हो, तमिलनाडु की बात हो, बंगाल की बात हो, इस बात का रोना रोते रहते हैं कि हमारे हिस्से का जीएसटी का पैसा रोक दिया जाता है, मनरेगा का पैसा रोक दिया जाता है, तमाम केंद्र सरकार की योजनाओं में जिनमें राज्य सरकार की भी भागीदारी होती है उसका हिस्सा बनता है, उस पैसे को रोका जाता है। सरकारों का कहना है कि इससे कामकाज में दिक्कत आती है, बजट में दिक्कत आती है। तो यह दिखाता है कि संघीय ढांचे पर किस तरह चोट की जा रही है। आप पैसा बांटने में इस तरह के भेदभाव को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।